हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 25 नवंबर और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 25 नवंबर 2022 के most important daily current affair के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल और डिटेल क्विज आपको मिलेगी एप्लीकेशन एमजेटी ऐप पर, तो आप MJT app Google Play Store से जरूर डाउनलोड कीजिए। आगे बढ़ने से पहले हम लोग क्विकली रिवीजन कर लेते हैं कल के Current Affairs को, जिससे भूल न जाए। रसिया दोस्तों भारत को उर्वरक का शीर्ष आपूर्तिकर्ता देश बन गया है, यानी भारत के लिए उर्वरक फर्टिलाइजर्स सबसे ज्यादा सप्लाई रसिया आज के टाइम पर कर रहा है। ऐसे ही क्रूड ऑयल भी सबसे ज्यादा सप्लाई रसिया ही कर रहा है। अभी हाल ही में रवि कुमार सागर को प्रतिष्ठित डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और वहीं प्रणय शर्मा ये कराटे वन सीरीज ए में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। आदित्यनाथ योगी जी ने यूनेस्को इंडियन अफ्रीकन हैकाथन का शुभारंभ किया है और रेटिंग एजेंसी क्रिसिल और इक्रा ने भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट को घटा करके 7.0% कर दिया है। इसके अलावा तमिलनाडु राज्य ने अन्नामलाई टाइगर रिजर्व ने जंबो ट्रेल्स लॉन्च किया है और अभी 11वां संगाई उत्सव शुरू हुआ है मणिपुर में। अर्बन गबरू के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए सूर्य कुमार यादव और अभी हाल ही में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने घर नाम से एक पोर्टल लॉन्च किया है, जिसका मतलब होता है गो होम एंड रीयूनिट। अभी हाल ही में उमा शर्मा को सुमित्रा चरत राम पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। ये टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया क्विकली रिवीजन। अब बात करेंगे आज के दिन के शानदार Current Affairs की। पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट, हाल ही में कहाँ के बाली यात्रा या कहें बाली यात्रा ने सर्वाधिक पेपर बोट बनाने का विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो दोस्तों अभी हाल ही में कटक ओडिशा में बाली यात्रा महोत्सव जो होता है, वहां पर बाली यात्रा मेला लगा और वहां पर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है सबसे ज्यादा पेपर बोट बनाने का। 35 मिनट में, मात्र 35 मिनटों के अंदर 22,000 से ज्यादा पेपर बोट बनाए गए और ऐसा करने वाला ये बन गया है इकलौता एरिया या कहें इकलौता जिला, जो भी कह लीजिए आप। तो ये Guinness book of world record में नया रिकॉर्ड सेट हो गया है, ठीक है, 22,000 से ज्यादा पेपर बोट बनाने का विद इन 35 मिनट्स। बाली यात्रा उत्सव दोस्तों आपको बता दें उड़ीसा का प्रमुख उत्सव होता है, महोत्सव होता है। बाली यात्रा हो, धानु यात्रा हो, ठीक है, और या फिर पूरी जगन्नाथ रथ यात्रा हो, ये सभी चीजें जो है ये वहां पर उड़ीसा में और बंगाल साइड में आयोजित की जाती है, सेलिब्रेट किया जाता है, महोत्सव टाइप का एक। क्लियर। अच्छा, यहाँ पर 22 स्कूलों से 2100 से ज्यादा स्टूडेंट जो हैं इसमें हिस्सा लिए थे, उनको बाकायदा ट्रेनिंग वगैरह दी गई थी कागज की नाव बनाने की, और एक साथ 35 मिनटों में इतनी नाव बना करके इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट किया है। ऐसा ही एक रिकॉर्ड दीपोत्सव में सेट हुआ था, दीप जलाने का दीपोत्सव।
अयोध्या का दीपोत्सव, ठीक है ना, अयोध्या का दीपोत्सव। वैसे अयोध्या के दीपोत्सव में पंद्रह लाख से ज्यादा दीप इस बार जलाए गए थे, पंद्रह लाख से ज्यादा दीप जलाए गए थे, पंद्रह लाख सत्तर हजार के आसपास में। इससे पहले ये रिकॉर्ड था महाकाल मंदिर में, महाकालेश्वर मंदिर आप जानते हो, महाकालेश्वर मंदिर, ठीक है ना, ये कहाँ पर है? उज्जैन मध्य प्रदेश में है। तो मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित महाकालेश्वर मंदिर में ग्यारह लाख दीप जला करके बना था वर्ल्ड रिकॉर्ड, उसका रिकॉर्ड अयोध्या के दीपोत्सव ने एक बार फिर से तोड़ दिया था। तो ये कुछ वर्ल्ड रिकॉर्ड है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में सोनजल 2022 महोत्सव आयोजित किया गया? एक और महोत्सव से संबंधित क्वेश्चन है। अभी हाल ही में सोनजल महोत्सव दोस्तों जम्मू कश्मीर में आयोजित किया गया। सोनजल महोत्सव ये जम्मू कश्मीर का महोत्सव है। यहाँ पर आप देख पाओगे तेईस तारीख से तीस नवंबर 2022 तक ये सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो जो वहां के एलजी हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मन, मनोज सिन्हा जी जम्मू कश्मीर के, उन्होंने इसका इनॉग्रेशन किया हुआ है कश्मीर में, कश्मीर यूनिवर्सिटी में, ठीक है। तो तेईस तारीख से ये तीस तारीख तक मनाया जाएगा सोनजल 2022 उत्सव। सोनजल का मतलब होता है इंद्रधनुष, जो आशा, प्रेरणा और सौभाग्य का प्रतीक होता है। ये बेसिकली जम्मू कश्मीर के कश्मीर यूनिवर्सिटी में वार्षिक युवा महोत्सव होता है। इसमें जो बेहतरीन प्रदर्शन करते हैं उनको नॉर्थ जोन यूथ फेस्टिवल और फिर आगे चल करके नेशनल यूथ फेस्टिवल में हिस्सा लेने का मौका मिलता है। तो जम्मू कश्मीर ये मनाया गया। अब जम्मू कश्मीर आया है तो जम्मू कश्मीर के प्रमुख महोत्सव को हम लोग रिवाइज कर लेंगे। अभी आपको पता होगा कुछ दिन पहले ही, कुछ महीनों पहले कहेंगे, कंचोथ पर्व मनाया गया था। कंचोथ पर्व ये यहाँ का भी प्रमुख त्योहार होता है। हेराथ महोत्सव भी मनाया जाता है यहीं पर जम्मू कश्मीर में ही, महाशिवरात्रि के टाइम पर हेराथ महोत्सव मनाया जाता है। इसके अलावा लेवेंडर महोत्सव मनाया गया था, लेवेंडर महोत्सव मनाया गया था। और भी महोत्सव अगर बात करें जम्मू कश्मीर की तो ट्यूलिप मनाया जाता है, ट्यूलिप फेस्टिवल ये भी जम्मू कश्मीर में ही तो सेलिब्रेट किया जाता है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में ही दोमोस्चे त्योहार भी मनाया जाता है, दोमोस्चे, ठीक है। और वैसे लोसर फेस्टिवल वगैरह तो मनाया जाता है लद्दाख में, ठीक है, लद्दाख का फेस्टिवल होता है, लोसर हो गया या फिर स्फूर्ति गस्टर हो गया, ये लद्दाख में मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में भारत और इंडोनेशिया संयुक्त सैन्य अभ्यास गरुड़ शक्ति का आयोजन कहां पर किया गया? तो गरुड़ शक्ति अभ्यास दोस्तों ये इंडोनेशिया में ही आयोजित किया गया। तो यहाँ पर आप देख पाओगे Garuda Shakti Indian Indonesian troops engaged in joint training exercise in Karawang. ये करावांग जो है एक्चुअली में ये जावा द्वीप पर है और जावा द्वीप इंडोनेशिया में पड़ता है। तो अभी हाल ही में ये एक मिलिट्री कोऑपरेशन एक्सरसाइज हुआ और आठवां इस बार का एडिशन था, यानी कि आठवां इस बार का संस्करण था। 21 नवंबर को ये आयोजित हुआ।
इंडोनेशिया में। अब इंडोनेशिया आया है तो चलिए वर्ल्ड मैप में देखते हैं इंडोनेशिया है कहाँ पर। वर्ल्ड मैप में आप देखोगे तो ये रहा अपना प्यारा भारत, यहाँ से आपको आना है इधर साउथ की तरफ, ठीक है। तो इधर आओगे आप तो थाईलैंड, कंबोडिया वगैरह पार करते हुए, मलेशिया पार करते हुए आओगे तो ये जो देश शुरू होता है ना, ये है इंडोनेशिया। ये इतना, ये जो शुरू होता है ये इंडोनेशिया है पूरा। ये सब आप जो देख पा रहे हो ये सब इंडोनेशिया है, ठीक है। इसके ऊपर जो पड़ता है ये पड़ता है मलेशिया, लेकिन यहाँ पर इंडोनेशिया होता है इसके नीचे वाला, ठीक है। यहाँ पर एक छोटा सा देश ब्रुनोई है, उसके ऊपर ये जो बॉर्डर बना हुआ है ये मलेशिया पड़ जाता है, इधर छोटा सा सिंगापुर है, लेकिन आपका ये वाला जो एरिया है पूरा का पूरा ये इंडोनेशिया पड़ता है। ये छोटा मोटा जो भी द्वीप है सब इसके तहत आता है। क्लियर है? तो इंडोनेशिया ये है। अच्छा, यहाँ की पुरानी कैपिटल यहाँ पर हुआ करती थी जकार्ता, लेकिन आपको पता होगा दोस्तों बहुत सारी रिपोर्ट्स आ रही थी कि जकार्ता डूबने वाला है। इनफैक्ट जितने भी ऐसे ऐसे 50 से ज्यादा प्लेसेस चुने गए थे जिनको बताया गया था 2050 आते आते समुद्र का जलस्तर बढ़ने की वजह से वो डूब जाएंगे, भारत का लक्षद्वीप भी उसमें शामिल था। तो फिर इसको देखते हुए इंडोनेशिया ने जकार्ता से अपनी कैपिटल चेंज किया, इसने अपनी कैपिटल चेंज करके नुसंतारा को बनाया, ठीक है ना। तो अब इंडोनेशिया की नई राजधानी कहाँ पर होगी? नुसंतारा में होगी, ठीक है ना। नुसंतारा कुछ यहाँ पर है। अच्छा, इंडोनेशिया दोस्तों दुनिया की सबसे ज्यादा मुस्लिम पॉपुलैरिटी वाला एक देश है, ठीक है। सतासी परसेंट से ज्यादा यहाँ पर पॉपुलेशन जो है वो मुस्लिम्स की है, और उसके बावजूद भी यहाँ की नोटों पर भगवान गणेश की तस्वीर छपी हुई है, और ये भी एक फैक्ट के रूप में मतलब लोग जानते हैं वहां पर। फिलहाल इंडोनेशिया के बारे में आपने जान लिया। यहाँ पर अभी जी ट्वेंटी की समिट रिसेंटली आयोजित हुई और इसके बाद से अध्यक्षता भारत को मिल गई। इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जोको विडोडो ने भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता सौंपी हुई है। इस बार अब अगला वाला जो संस्करण होगा जी ट्वेंटी का ये भारत में आयोजित किया जाएगा। फिलहाल इतनी जानकारी आपके लिए बहुत है। इंडोनेशिया की भी करेंसी रुपया होती है, बस इंडोनेशियाई रुपया होती है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने कहां से अग्नि थ्री मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो अभी हाल ही में इंडिया ने दोस्तों हर बार की तरह अग्नि थ्री मिसाइल का सफलतम परीक्षण किया है उड़ीसा से, उड़ीसा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से, जिसे पहले हम लोग व्हीलर द्वीप के नाम से जानते थे, यानी कि व्हीलर द्वीप इसका पुराना नाम था, अब इसका नाम बदल करके एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप हो गया है। तो एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से अभी हाल ही में अग्नि थ्री मिसाइल का सफलतम परीक्षण किया है। इसको बनाया किसने? डीआरडीओ। यही वो संस्था है जो बनाती है मिसाइल वगैरह भारत के लिए, और इसने अभी हाल ही में अग्नि थ्री मिसाइल का सफलतम परीक्षण किया हुआ है, ठीक है। अच्छा, एक चीज और, अगर अग्नि थ्री की बात होगी, देखिए अग्नि थ्री हो, अग्नि टू हो, ठीक है, अग्नि वन हो, अग्नि वन हो या अग्नि प्राइम हो, अग्नि वन का ही अपग्रेडेड वर्जन है अग्नि प्राइम, ठीक है ना, उसी रेंज का, सेम रंग रेंज का, अग्नि फोर हो या फिर हो अग्नि फाइव, अभी तक अग्नि फाइव तक का परीक्षण किया गया है। ये सभी ना नाम रखे गए हैं रेंज के अकॉर्डिंग। ये लगभग हजार हजार किलोमीटर के, हजार किलोमीटर से ज्यादा ही, ठीक है, इसकी रेंज के अकॉर्डिंग नाम रखे गए हैं। जैसे अग्नि वन मिसाइल है तो ये हजार से लेकर के पंद्रह सौ किलोमीटर की रेंज वाला है। अग्नि टू है तो ये दो हजार से लेकर के पच्चीस सौ किलोमीटर की रेंज वाली मिसाइल है। अग्नि थ्री है तो ऐसे ही पैंतीस सौ किलोमीटर की रेंज की, अग्नि फोर है तो ऐसे ही पैंतालीस सौ किलोमीटर के आसपास की रेंज की, और अग्नि फाइव है तो ये पचपन सौ किलोमीटर की रेंज की ये मिसाइल है। तो अग्नि फोर, अग्नि फाइव जब की बात आते हैं तो ये हो जाता है इंटर कॉन्टिनेंटल, क्योंकि इतने किलोमीटर में तो हम लोग कॉन्टिनेंट पार कर जाएंगे, यानी कि हम लोग महाद्वीप पार कर जाएंगे। और जब कोई मिसाइल एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप को कवर करती है तो उसे कहते हैं intercontinental ballistic missile. Ballistic missile वो होती है जो हैवी मिसाइलें होती है, मैंने आपको कई बार बताया हुआ है, जो ज्यादा अपना अपने साथ पेलोड ले जा सकती हैं। तो अग्नि मिसाइलें वैसे भी बैलिस्टिक मिसाइल ही होती है, ठीक है। क्रूज मिसाइलों में अगर बात करें तो जो हल्की होती है, सीधी मारक क्षमता वाली होती है, तो क्रूज मिसाइल में जैसे कि ब्रह्मोस हो गया अपना, ठीक है ना, ब्रह्मोस हो गया, और भी बहुत सारी है, आकाश है, पृथ्वी है, ये सभी क्रूज मिसाइलें हैं, ठीक है, हल्की होती हैं, तेजी से और सीधा सीधा मार करती हैं। अग्नि मिसाइलें जाती हैं अंतरिक्ष में और उसके बाद ऐसे मारती हैं, ठीक है। तो फिलहाल ये बैलिस्टिक मिसाइल है, आपको आई होप ये बैलिस्टिक मिसाइल और ये रेंज समझ में आ गया होगा। इसका अभी एपीजे अब्दुल कलाम उड़ीसा से किया गया है परीक्षण, ठीक है। समय समय पर डीआरडीओ परीक्षण करता रहता है, मतलब हथियार अगर आप रखे हो तो समय समय पर उसको घिसते रहो, रगड़ते रहो, वरना उसमें जंग लग जाएंगे। वही बात है यहाँ पर भी। फिलहाल डीआरडीओ के बारे में अगर बात करें थोड़ा सा, तो समीर वी कामत इसके नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। एक जनवरी को उन्नीस सौ अट्ठावन में, जब उन्नीस सौ अट्ठावन में जब नासा की स्थापना हुई अमेरिका में ना, तब भारत ने डीआरडीओ की स्थापना करी 1958 को। हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में है और समीर वी कामत इसके अध्यक्ष हैं। अगला, हाल ही में किस मंत्रालय ने तेनजिंग नार्गे साहसिक पुरस्कार 2021 की घोषणा करी? तो दोस्तों अभी हाल ही में खेल मंत्रालय के द्वारा 2021 के लिए तेनजिंग नार्गे साहसिक पुरस्कार की घोषणा करी गई है। अब इस पुरस्कारों में तीन टाइप से विजेता तीन कैटेगरी में सम्मानित किए गए हैं। कौन-कौन? लैंड एडवेंचर की कैटेगरी में मिस नैना धाकड़ और वाटर एडवेंचर की कैटेगरी में श्री शुभम धनंजय वनमाली। इसके अलावा लाइफ टाइम अचीवमेंट की कैटेगरी में ग्रुप कैप्टन कुंवर भवानी सिंह साम्याल को चुना गया है। क्लियर है? अब देखो, ये जो तेनजिंग नार्गे अवार्ड है, Tenzing Norgay national adventure award, ये साहसिक पुरस्कार होता है और दोस्तों भारत में सबसे बड़ा साहसिक खेल सम्मान होता है ये।
पहले इसका नाम कुछ और था, इसे पहले राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार के नाम से जाना जाता था। आगे तेंजिंग नार्गे को सम्मानित करने के लिए, मतलब उनके सम्मान में इसका नाम बदल दिया गया। ठीक है, तेंजिंग नार्गे कौन थे? तेंजिंग नार्गे और एडमंड हिलेरी, आपको अगर पता हो तो उन्नीस सौ तिरपन में माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाले ये पहले दो थे। ठीक है, तो पहला पुरस्कार उन्नीस सौ चौरानवे में दिया गया था। इस पुरस्कार के तहत एक कांस्य की प्रतिमा और एक पंद्रह लाख रुपए दिए जाते हैं। तो इस बार ये तीन लोग जो है पंद्रह लाख अकाउंट में अपने पा गए हैं। क्लियर है? तो खेल मंत्रालय के द्वारा ये दिया गया है। ओके, खेल मंत्रालय ने अभी रिसेंटली दोस्तों राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की भी घोषणा करी, राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की भी घोषणा करी। आपको पता होगा भारत का जो सर्वोच्च खेल पुरस्कार है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, ये मिला है अचंता शरत कमल को इस बार। अचंता शरत कमल को, जो कि टेबल टेनिस से संबंधित है, याद रखिएगा, इनको मिला है इस बार, केवल सिंगल बने हैं इस बार, केवल एक ही विजेता हैं मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के। इस बार 25 विजेताओं को अर्जुन अवार्ड दिया गया है। क्लियर? इस पर मैंने वीडियो भी दी हुई है, आप उसे देख सकते हैं, वरना आप केवल इन्हीं का नाम याद रखेंगे तब भी इनफ है। आगे बढ़ते हैं। खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग यानी केवीआईसी के नए सीईओ कौन बने? तो केवीआईसी के नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बन गए हैं दोस्तों विनीत कुमार। विनीत कुमार जी यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहे हैं, ये सीईओ का पद, इसका चार्ज ग्रहण कर लिए हैं। ये आईआरएसईई ऑफिसर हैं। ठीक है, तो अभी इन्हें केवीआईसी मुंबई जो कि हेडक्वार्टर है उसमें सीईओ बना दिया गया है। अच्छा, विनीत कुमार जी हैं जो दोस्तों, ये इससे पहले चेयरमैन थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कोलकाता के। कोलकाता में जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह है उसके ये अभी तक चेयरमैन थे, वहां से आकर के ये केवीआईसी के सीईओ बना दिए गए हैं। उन्नीस सौ तिरानवे बैच के आईआरएसईई अधिकारी हैं ये। तो इनको अभी एमएसएमई डिपार्टमेंट में अधीन खादी और ग्रामोद्योग आयोग का बनाया गया है सीईओ। एमएसएमई मंत्रालय के मंत्री कौन है? तो वो हैं दोस्तों नारायण तातू राणे। नारायण तातू राणे, इनका नाम आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक चीज और केवीआईसी से मुझे याद आ रहा है, इसने भारत की पहली honey processing mobile van launch किया था। मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन जिसे कहते हैं, मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन, यानी कि चलती फिरती एक वैन होगी, उसमें हनी प्रोसेस किया जाएगा, शहद का प्रोसेसिंग किया जाएगा। आगे देखते हैं, हाल ही में चर्चे में रही पुस्तक एक्सीडेंटल जार, इसके लेखक कौन है? इसको लिखा है दोस्तों एंड्रूज एस वीस ने। एक्सीडेंटल जार कुछ इस प्रकार से लिया, लिखा जाएगा, इसकी स्पेलिंग कुछ इस प्रकार से होगी। एंड्रयू एस वीजेस ने इसे लिखा हुआ है, देख लीजिए ये है, ये व्लादिमीर पुतिन के ऊपर है। The life of and lies of Vladimir Putin accidental Tsar, ये पुस्तक का पूरा नाम है और इसको अभी हाल ही में एंड्रयूज एस वाइज ने लिखा हुआ है। क्लियर? ये कौन है? ये रूस के एक एनालिसिस्ट हैं और व्हाइट हाउस के पूर्व एडवाइजर रह चुके हैं। तो इन्होंने ये पुस्तक लिखी है और न्यूयॉर्क के रोअरिंग बुक प्रेस में ये अभी पब्लिश करी गई है।
ये तो पुस्तक हुई, तो पिछले दिनों में कौन कौन सी पुस्तकें आई थी चर्चे में, अभी उसको रिवाइज कर लेते हैं। साहिल सेठ की बहुत इंपॉर्टेंट बुक आई हुई है, ये पूछा जाएगा आपसे, एक कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी, इसको साहिल सेठ ने लिखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे आरबीआई के पूर्व गवर्नर डॉक्टर बिमल जालान जी ने एक पुस्तक लिखी from dependence to self reliance, ये भी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, डॉक्टर विमल जालान की भी पुस्तक आपसे पूछी जा सकती है। इसके अलावा रेने नाबा ने डीन्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया लिखा। सेन वाटसन जो कि दोस्तों क्रिकेटर रह चुके हैं, रिटायरमेंट हालांकि ले लिए हैं अब, विनिंग द इनर बैटल नाम से पुस्तक लिखे हैं। गौतम बोरा की पुस्तक आई है नलनाडा। इसके अलावा मेजर जनरल इयान कार्डोजो ने कार्टूस साहब नाम की पुस्तक लिखी। साइमन सेबेक मेटोफ्योर ने the world a family history लिखी और एंड्रूज एसवीस ने अब एक्सीडेंटल जार पुस्तक लिखी हुई है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो देखो संयुक्त राष्ट्र का सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार होता है चैंपियंस ऑफ अर्थ का अवार्ड, चैंपियंस ऑफ अर्थ का अवार्ड, ठीक है ना। तो चैंपियंस ऑफ अर्थ का जो अवार्ड होता है वो इस बार मिला है पूर्णिमा वर्मन को। किसे? पूर्णिमा वर्मन को। यहाँ पर आप देख पाओगे India's Purnima Devi Varman honoured with UN's highest environmental award. ये हाईएस्ट एनवायरमेंटल अवार्ड जो है ना, ये है चैंपियंस ऑफ द अर्थ का अवार्ड, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी भी पा चुके हैं 2018 के लिए, वही अब इनको 2022 का मिला हुआ है, ठीक है। तो इंडियन वाइल्ड लाइफ ये बायोलॉजिस्ट हैं, भारतीय वन्य जीव वैज्ञानिक हैं, तो इनको अभी संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है इंटरप्रेन्योरशिप अप्रोच कैटेगरी के लिए, ठीक है, उद्यमिता दृष्टिकोण कैटेगरी में। अच्छा, 2018 में तो पीएम मोदी जी पाए हुए थे। पीएम मोदी जी ने यह अवार्ड शेयर किया था इमैनुअल मैक्रॉन के साथ, जो कि फ्रांस के प्रेसिडेंट है, उस साल उनको भी मिला था। इसके अलावा अभी 2022 में ही 21 अप्रैल को लाइफ टाइम कैटेगरी में, लाइफ टाइम अचीवमेंट की कैटेगरी में अवार्ड दिया गया सर डेविड एटनबरो को। इनका भी नाम आप याद रखेंगे, ये ब्रिटेन के प्रसिद्ध प्रकृति संरक्षणवादी हैं, ठीक है। चलो, इंपॉर्टेंट अवार्ड है, इसको आप याद रखेंगे। अगला, इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग 2022 कहां शुरू किया गया? तो ये दोस्तों आयोजित हुआ है नई दिल्ली में। इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग का मतलब हुआ हिंद प्रशांत क्षेत्रीय संवाद। तो इसका आयोजन इंडियन नेवी के द्वारा किया गया। इंडियन नेवी ने नई दिल्ली में 23 नवंबर से 25 नवंबर के बीच में इसका आयोजन कराया। इस बार की थीम रखी गई थी operation of the Indo Pacific Ocean Initiative, यानी आईपीओआई, ठीक है। भारतीय नौसेना के अगर प्रमुख की बात करें तो एडमिरल आर हरि कुमार जी हैं। और भारतीय नौसेना दोस्तों दिवस मनाया जाता है 4 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष, ये भी आप ध्यान रखेंगे, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। क्लियर है? तो ये इस बार का चौथा संस्करण था। अच्छा, एक रिक्वेस्ट है दोस्तों आपसे, अगर आप वीडियो देखा करते हो ना तो वीडियो को प्लीज लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो। आप लोग के लिए काफी मेहनत से ये कंटेंट इकट्ठा करके पेश किया जाता है।
मैं कोशिश करता हूँ आपकी तैयारी को आसान बनाने की, तो आप लोग थोड़ा सा हेल्प कर दिया करो, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो। होता क्या है ना कि मतलब जैसे आप लोग तो रेगुलर व्यूअर हो, ठीक है, आप लोग रोज देखते हो, देखते आ रहे हो कई दिनों से, कई महीनों से, कई सालों से भी, लेकिन जब कोई नया व्यक्ति आता है तो वो थोड़ा सा व्यूज देख करके आंकता है। वो पहले देखता है, फर्स्ट इंप्रेशन उसको लगता है कि व्यूज कम आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि ये कंटेंट अच्छा नहीं मिल रहा होगा। लेकिन इसके पीछे का मैं पूरा पूरा क्रेडिट मानता हूँ कि 90% का क्रेडिट लगभग यही है कि वीडियो लेट अपलोड होना, इस वजह से वीडियो में व्यूज़ कम आते हैं। लेकिन आप लोग अगर सपोर्ट अगर दिखाओगे तो ये भी एक बात सच्चाई है कि ये वीडियो लेट थोड़ा सा भले आती है लेकिन कंटेंट से भरपूर रहता है। दूसरी बात, ऑथेंटिक जानकारी देने का मैं प्रयास करता हूँ, कोशिश करता हूँ कि गलतियाँ ना के बराबर रहें। इसी वजह से रिसर्च करने में टाइम लग जाता है और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ये इतना हैवी कंटेंट बनाना और सब चीज़ें करने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, इस वजह से वीडियो थोड़ा सा डिले हो जाती है। लेकिन मेरा ये मानना है कोई ज़रूरी नहीं आप सुबह में देखो, दिन भर में कभी भी टाइम मिले आप देखो ज़रूर वीडियो, लेकिन जो भी जानकारी पाओ वो ऑथेंटिक हो, रियल हो और एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से इम्पोर्टेंट भी हो, फालतू की जानकारी ना हो। तो आप लोग इस सब चीज़ों को ध्यान देते हुए आई होप आप लोग समझेंगे इस चीज़ को, शेयर ज़रूर कर दिया करो। शेयर करोगे तो थोड़ा सा हमारी हेल्प होगी और जो बाकी नए लोग आते हैं उनको भी लगेगा कि हाँ जो भी चीज़ें मिल रही है उसका रिस्पॉन्स भी आ रहा है और वो चीज़ें सही हैं, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता, जो नए नए स्टूडेंट्स हैं उन लोग को तैयारी के बारे में नहीं पता रहता, अक्सर वो भीड़ देख करके भागते हैं, ठीक है। तो आगे, हाल ही में किस राज्य में मूंगफली उत्सव कडलेकाई परिसे मनाया गया? तो अभी हाल ही में कर्नाटक में एक मूंगफली महोत्सव मनाया गया जिसका नाम है वहां पर रीजनल रूप से कडलेकाई परिसे। तो कडलेकाई परिसे चाहे कहो, चाहे वहां पर मूंगफली महोत्सव के नाम से भी इसे जाना जाता है। आपसे मूंगफली महोत्सव भी पूछा जा सकता है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो ये अभी कर्नाटक में सेलिब्रेट किया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे ground nut fair Kadalekai Parise is back in Bengaluru, Bengaluru में ये आयोजित किया जाता है। तो वहां पर डोड्डा गणेश मंदिर है और बासवनगुड़ी में बैल मंदिर है, उसी के पास ये सेलिब्रेट किया जाता है मूंगफली उत्सव। इसका इतिहास बहुत पुराना है, 500 साल से ये मनाया जा रहा है, ठीक है। और महामारी के कारण अभी दो साल के लिए डिले हुआ था, लेकिन उसके बाद से फिर सेलिब्रेट किया जा रहा है। अक्सर ये कार्तिक के महीने में आयोजित किया जाता है। अच्छा, कर्नाटक में ही आपको पता होगा कंबाला भैंस दौड़ प्रतियोगिता हुई थी, कंबाला भैंस दौड़ प्रतियोगिता हुई थी, ठीक है ना, कंबाला भैंस दौड़ प्रतियोगिता हुई थी। वैसे आपको बता दें, अगर भैंस दौड़ की बात की जाए तो आप बताएंगे कर्नाटक में। अगर आपसे बैल दौड़ की प्रतियोगिता की बात की जाए तो बैल दौड़ कहाँ पर होता है? तमिलनाडु में होता है, पोंगल उत्सव पर तमिलनाडु में होता है। वैसे आपसे अगर ऊंट दौड़ प्रतियोगिता कहा जाए तो ऊंट दौड़ कब होता है? जब पुष्कर मेला होता है। कहाँ पर पुष्कर मेला? राजस्थान में, ठीक है ना, राजस्थान में, ठीक है। और घेड़ मेला, घेड़ मेला कहाँ पर आयोजित किया गया था? ये गुजरात में आयोजित किया गया था। कहाँ पर? गुजरात में। तो ये सभी चीजें आप याद रखेंगे, ठीक है। चलो फिलहाल अब कर्नाटक आया है, कर्नाटक के बारे में हम लोग जान लेते हैं क्विकली। कर्नाटक आप देखोगे नीचे मैप में यहाँ पर है। कर्नाटक की कैपिटल होती है बेंगलुरु। यहाँ के सीएम है बसवराज एस बोम्मई, बीजेपी पार्टी से ये सीएम है यहाँ के। गवर्नर है थावरचंद गहलोत जी। यहाँ पर दोस्तों झीलों की अगर बात करें तो बेलांदुर झील है, बेगूर झील है, पंपा सरोवर, कुक्कुर हल्ली झील है। यहाँ पर नेशनल पार्क में सबसे ज्यादा पूछा जाता है बांदीपुर नेशनल पार्क, इसके अलावा नागरहोल नेशनल पार्क भी पूछा जाता है। कर्नाटक का यक्षगान बहुत ही प्रमुख लोक नृत्य है। कर्नाटक का राजकीय पशु है दोस्तों भारतीय हाथी, राजकीय पक्षी है भारतीय रोलर और राजकीय पुष्प होता है कमल। अच्छा, अभी रिसेंट दिनों में क्यों क्यों कर्नाटक चर्चे में आया था इसको भी रिवाइज कर लेते हैं। कर्नाटक अभी ग्रिड इंटरैक्टिव अक्षय ऊर्जा की कुल क्षमता के मामले में टॉप पर रहा था, नंबर वन पर रहा था। इसके अलावा कर्नाटक ने सरकारी स्कूलों में तीन ट्रांसजेंडर्स टीचर्स को नियुक्त किया हुआ था और ऐसा करने वाला ये पहला राज्य है। वैसे ट्रांसजेंडर्स के लिए एक प्रतिशत आरक्षण देने वाला ये पहला राज्य भी है। इसके अलावा आरक्षण की बात आ ही गई है तो कर्नाटक ही है दोस्तों जिसने अभी हाल ही में दो परसेंट सीटें रिजर्व रखी हुई है स्पोर्ट कोटा में। इसके अलावा एससी कोटा की सीटें रिजर्वेशन बढ़ा करके पंद्रह परसेंट से सत्रह परसेंट कर दिया है और एसटी की तीन परसेंट से बढ़ा करके सात परसेंट कर दिया है। इसके अलावा कर्नाटक अभी चर्चे में रहा था दोस्तों जब वहां पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने कैंपेगौड़ा जी की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया। कैंपेगौड़ा जी बेंगलुरु के संस्थापक माने जाते हैं, ठीक है। अच्छा, इसको नाम भी दिया गया, क्या नाम दिया गया? स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी नाम दिया गया, ये भी आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। और कर्नाटक सरकार ने ही अभी हाल ही में स्कूलों में 10 मिनट के लिए प्रतिदिन योगा करना अनिवार्य कर दिया है। 10 मिनट की योगा क्लास होगी स्कूलों में, ठीक है। ये सभी क्वेश्चंस आपको कर्नाटक से मिल जाएंगे। ये तो थे दोस्तों आज के दिन के टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। लास्ट डे मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, उदार शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच में किया जाता है? तो ये भारत और मलेशिया के बीच में होता है। और वहीं नास्त्रो अकाउंट के बारे में आपको बताया गया था, तो nostro account our money with you इसका मतलब होता है। वोस्त्रो अकाउंट का मतलब होता है योर मनी विद अस, ठीक है। और वहीं लेट्रो अकाउंट का मतलब होता है देयर मनी। फिलहाल आज आपको क्या बताना है, आज आपको बताना है मुझे तमिलनाडु राज्य से लोकसभा में कितनी सीटें जाती हैं। इसके अलावा नाता संकीर्तन महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है। दोनों क्वेश्चंस के बारे में आपको जो भी पता होगा डिटेल में जरूर आंसर करने का प्रयास करना। इसकी क्विज और पीडीएफ आपको एमजेटी ऐप पर प्रोवाइड की जाएगी। आप MJT app Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। फ्री पीडीएफ फ्री क्विजेस पाने के लिए आप ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए। इसके अलावा आपको बहुत सारे वीडियो कोर्सेज और ई बुक्स मिल जाएंगे, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को एंड तक देखने के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।